Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर 11, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं autocoids को, ठीक है ना। तो autocoids के अंदर हमें बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, हमको तीन ही चीजें पढ़नी है, histamine, ठीक है, 5 hydroxytryptamine और प्रोस्टाग्लैंडिन के बारे में। काफी सारे होते हैं वो बी फार्मा के लिए, अपना d pharma में केवल ये तीन चीजें हैं, ठीक है। तो आओ फटाफट देखते हैं autocoids है क्या, किनको कहते हैं हम लोग autocoids. तो कह रहा है this term is derived from Greek autos यानी कि सेल्फ और एकोस मतलब हीलिंग, हीलिंग, यानी कि ये वो सारे केमिकल हैं जो हमारी बॉडी में सेल्फ हीलिंग, जब चोट लग जाएगी, कोई चीज हो जाएगी, बीमार हो जाएंगे, आ, कोई अटैक कर देगा हमारी बॉडी में, तो ये हमारी बॉडी को खुद से ही ठीक करने की कोशिश करते हैं, इसीलिए इनका नाम पड़ गया ऑटोकॉइड, यानी कि सेल्फ हीलिंग सब्सटेंस और रेमेडी। क्लियर है? आओ, autocoids are diverse substance, अलग तरह के प्रकार के होते हैं, produced by wide variety of cells, कई सारे सेल्स के द्वारा इसे प्रोड्यूस किया जाता है बॉडी के अंदर, हैविंग इंटेंस बायोलॉजिकल एक्टिविटी, इनकी बहुत ही ज्यादा इंटेंस, मतलब हमारे बॉडी के अंदर बहुत जबरदस्त इनका बायोलॉजिकल रोल है, but generally act locally. Mark करेंगे बेटा 1 मार्क्स के लिए, ये लोकली एक्ट करते हैं विद इन इंफ्लामेटरी पॉकेट्स, जहां पर इंफ्लामेशन है केवल वहीं पर ना, जहां चोट लगी है, जहां इंफेक्शन फैल रहा है, केवल वहीं पे एक्ट करेंगे, पूरी बॉडी में जाके ये नहीं। मतलब होता क्या है, मान लो ये सेल है और यहां इंफ्लामेशन है, इस सेल के द्वारा बना पैदा होगा कौन, ऑटोकॉइड, और ये इसके ऊपर अटैक कर देंगे, मतलब लोकल एरिया में ही काम करेंगे ये, ठीक है ना, कहीं बहुत दूर बॉडी में नहीं जाते, मतलब ये निकाले और कहीं और चला जाए ऐसा नहीं होता है, ठीक है। Okay, they act locally at the site of synthesis and release, जहां पर रिलीज होते हैं, जहां बनते हैं, वहीं पर ही लोकली अपने आजू बाजू में ही ये काम करते हैं। They have also been called local hormones, बेटा मार्क करेंगे ये, ठीक है, 1 मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, लोकल हार्मोन्स किसे कहा जाता है। ओके, आगे आते हैं। They differ from hormones in two important ways. ये हार्मोन्स हमने कह तो दिया लोकल हार्मोन्स, बट हार्मोन्स नहीं है। क्यों हार्मोन्स नहीं है? दो तरीके से अलग है उनसे। क्यों? Hormones are produced by specific cells and are transported through the circulation to act on distant target tissue. Hormones के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, है ना, पहले पढ़ चुके हैं d pharm फर्स्ट ईयर में हार्मोन्स के बारे में। बनते हमारे ग्लैंड्स में है, ब्लड में छोड़ दिए जाते हैं, फिर कहीं और जाके एक्ट करते हैं, ठीक है। Autocoids are involved in number of physiological and pathological process, ठीक है। तो ये लोकली जहां बनते हैं वहीं काम करते हैं, हार्मोन्स बनते जहां वहां काम नहीं करते हैं, काम कहीं और जाके करते हैं, ठीक है। Autocoids are involved in number of physiological and pathological process, कई सारी फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल प्रोसेस में इन्वॉल्व होती है, इसमें specially reaction to injury and immunological insult, जहां चोट वगैरह लग जाती है वहां, और इम्यूनोलॉजिकल इंसल्ट। इम्यूनोलॉजिकल इंसल्ट का मतलब जहां हमारा इम्यून सिस्टम के ऊपर अटैक होता है उसे कहते हैं इम्यूनोलॉजिकल इंसल्ट, ठीक है।
सम autocoids इन एडिशन, इसके अलावा सर्व एज ट्रांसमीटर्स, कुछ ट्रांसमीटर्स न्यूरोट्रांसमीटर्स होता है ना, जैसे कि अपना एड्रेनलिन, नॉन एड्रेनलिन वगैरह है, और modulators in the nervous system, neurotransmitter या मॉड्यूलेटर की तरह भी एक्ट करते हैं, but their role at many site is not precisely known, but कई जगहों पे इसका एग्जैक्ट पता नहीं चलता है कि नहीं है। A number of useful drugs act by modifying their action और मेटाबॉलिज्म। कई सारे ड्रग्स जो हम खाते हैं वो इन autocoids के एक्शंस को ही मॉडिफाई करते हैं, ठीक है, और उनके एक्शन को या उनके मेटाबॉलिज्म को मॉडिफाई करते हैं, जिससे कि फिर हमारी बॉडी पे वो ड्रग असर कर पाते हैं, ठीक है। क्लासिकल autocoids आर, अगर हम बात करें तो मोटा-मोटा इसको तीन कैटेगरी में तोड़ा जा रहा है, चार समझ सकते हैं हम लोग। एक होते हैं अमीन ऑटोकॉइड, बेटा ये वन मार्क्स क्वेश्चन, histamine हमारा अमीन autocoids है। 5-HT इसको हम सीरोटोनिन भी कहते हैं, ये भी हमारा क्या है, अमीन autocoids है, याद कर लेंगे इसको, यहीं के यहीं याद कर लो। prostaglandins ये हमारा लिपिड डेराइव्ड ऑटोकॉइड है, ये तीन ही अपने कोर्स में। बाद बाकी ल्यूकोट्राइन्स, प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर्स ये भी है। पेप्टाइड autocoids की बात करें तो प्लाज्मा काइनिन जिसे ब्रेडिकाइनिन, कैलिडिन भी कहते हैं, एंजियोटेंसिन, ये सब क्या हो जाएंगे, पेप्टाइड autocoids हो जाएंगे। ये सब अपने कोर्स में अभी डिटेल में नहीं पढ़ना है हमको। इसके अलावा साइटोकाइंस जिसे हम इंटरल्यूकिन्स कहते हैं, ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर, ठीक है, and several peptides like gastrin, somatostatin, vasoactive intestinal peptide, endothelins and many other may be considered as autocoid. कई सारी चीजें और भी हैं केमिकल जिनको हम ऑटोकॉइड की तरह कंसीडर कर सकते हैं। क्लियर हो गया ऑटोकॉइड? क्लियर? चले आगे। तो तीन वैरायटी बेटा ये वन मार्क्स के लिए याद रखेंगे। लोकल हार्मोन ये है क्या, अमीन ऑटोकॉइड है, ये क्या है, लिपिड, आ, लिपिड डेराइव्ड ऑटोकॉइड है। तो शुरुआत करें अपना histamine से। तो सबसे पहले कौन है अपना, histamine आता है। Histamine meaning tissue amine, hista, histo, histology होता है ना, हिस्टोलॉजी, हिस्टो मतलब टिश्यू होता है, तो हिस्टोस मतलब टिश्यू होता है। इज ऑलमोस्ट यूबिक्यूटसली, यूबिक्यूटसली मतलब सर्वत्र, हर जगह, हर जगह प्रेजेंट है in animal tissue and in certain plants, example stinging nettle. Plants की खैर एग्जांपल देते हैं, बस जरूरत, जरूरत नहीं है। ये सर्वत्र हर जगह है ना, यानी कि जो एनिमल टिश्यूज है उनमें पाया ही जाता है ये, ठीक है। histamine इज केमिकली क्या है, बीटा इमिडाजोली जोलाइल इथाइल अमीन, ठीक है ना। केमिकली क्या है ये, beta imidazolyl ethyl amine. It is synthesized locally from the amino acid. बनते किससे हैं ये, अमीनो एसिड। ये मैंने क्यों बता दिया बेटा, ऐसे तो अभी यहाँ पे हमें जरूरत नहीं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस वन मार्क्स के क्या आते हैं, बियॉन्ड आते हैं, तो पता होना चाहिए, ठीक है। Amino acid histidine and degraded rapidly by oxidation and methylation. बनते किसके द्वारा है, लोकली बनेंगे उसी सेल टिश्यू के द्वारा, वहीं आसपास बनाए जाएंगे। Amino acid and amino acid histidine, sorry amino acid नहीं, जो हिस्टिडीन अमीनो एसिड है, टोटल कितने अमीनो एसिड होते हैं, 20 अमीनो एसिड पाए जाते हैं हमारी बॉडी में। कितने पाए जाते हैं, 20। उन 20 में से एक का नाम क्या है, हिस्टिडीन।
अमीनो एसिड याद है ना, बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हो नहीं पढ़ रहे हो? हाँ जाओ यहाँ पर। डिग्रेड और फाइनली तोड़ दिए जाते हैं, मेटाबॉलिज्म जब इनका होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा या मिथाइलेशन हो जाएगा, तो इनको ये टूट जाते हैं। Histamine is present mostly within storage granule of mast cell. बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन, कहां कौन से स्किन सेल्स के अंदर पाए जाते हैं ये? मास्ट सेल, जो ग्रेन्यूल्स होते हैं मास्ट सेल के, ग्रेन्यूल मतलब पाउच थैलियां जैसी होती हैं, ठीक है, उनमें पाए जाते हैं ये। Tissues rich in histamine are, कौन कौन से टिश्यूज histamine से एकदम भरे पड़े हैं? Skin, gastric, intestinal mucosa, gastric and intestinal mucosa. Mucosa layer याद आ रही है? म्यूकोसा, सब म्यूकोसा याद आया, ठीक है। तो म्यूकोसा लेयर होता है गैस्ट्रिक की और इंटेस्टाइन की, वहां पाए जाते हैं। लंग्स, लिवर, प्लेसेंटा। अब नॉन मास्ट सेल, ये सारे क्या थे? मास्ट सेल, यहां पे मास्ट सेल पाए जाएंगे जिनके अंदर histamine पाया जाता है। कुछ होते हैं नॉन मास्ट सेल, ठीक है। Non mast cell histamine occur in brain, epidermis, gastric mucosa, ठीक है, एंड ग्रोइंग रीजन्स। जो ग्रोइंग रीजन्स हैं मेनली याद रखोगे उसे ब्रेन और एपिडर्मिस और गैस्ट्रिक म्यूकोसा, ठीक है। नॉन मास्ट सेल, यहाँ पे मास्ट सेल नहीं पाए जाते हैं लेकिन histamine पाई जाती है। Histamine is also present in blood, most body secretions, body secretion मतलब हमारा सलाइवा वगैरह है, आंसू वगैरह है, ठीक है। विनम्स, जहर जो होता है, एंड पैथोलॉजिकल फ्लूइड, जो पैथोलॉजिकल फ्लूइड्स होते हैं, है ना, जैसे कि मतलब बीमारी बीमारी है, फोड़ा फुंसी हो गया है, तो उसमें जो कोई फ्लूइड निकलेगा बीमारी बीमारी होने की वजह से जो फ्लूइड आता है उसके अंदर ये पाया जाता है, ठीक है। तो बहुत सारी जगह बॉडी में पाया जाता है ये। Four types of histaminergic receptors, जिनके ऊपर ये रिसेप्टर्स वो हैं जो histamine, मतलब इनके ऊपर जैसी कोई मॉलिक्यूल एक्ट, इनको एक्टिवेट कर देगा तो histamine काम करना शुरू कर देता है। H one, H two, H three and H four, यह याद रखेंगे, ठीक है। अगेन फोर मार्क्स का है। अपने जो मेन कॉन्सेप्ट में क्या है, फिजियोलॉजिकल रोल, ये तो इंपॉर्टेंट है ही है। बाकी जो चीजें थी वो इंट्रोडक्टरी थी, पता होना चाहिए कि histamine होता क्या है, autocoids होते क्या है, autocoids के अंदर आते हैं ये। फिजियोलॉजिकल रोल बेटा ध्यान रखना, दो चीजें हैं, एक है फार्माकोलॉजिकल एक्शन या फार्माकोलॉजिकल, pharmacology का और फिजियोलॉजिकल रोल, ठीक है ना, थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा। pharmacology में क्या रहता है, हम लोग एज अ मेडिसिन की तरह किसी को दे रहे हैं तो उसके क्या इफेक्ट आ रहे हैं, और फिजियोलॉजिकल रोल क्या है, हमारी बॉडी में वो क्या काम कर रहा है, तो थोड़ा सा डिफरेंस है, मिक्सअप मत कर देना, ठीक है। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर की तरह एक्ट करता है हमारे सीएनएस में, ठीक है। Histamine is believed to be the afferent transmitter. अच्छा, जिन बच्चों को डिटेलिंग नहीं करनी है, पॉइंट्स लिखने हैं, वो केवल क्या लिखेंगे, पहला फिजियोलॉजिकल रोल क्या हो गया, न्यूरोट्रांसमीटर इन सीएनएस। सीएनएस में क्या कर रहे हैं ये, एज अ न्यूरोट्रांसमीटर की तरह एक्ट कर रहे हैं। तो histamine is believed to be the afferent neurotransmitter which initiate the sensation of itching, pain at sensory nerve ending. जो सेंसरी नर्व एंडिंग होती है वहां पर ये इचिंग और पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इचिंग और पेन के जो सेंसिंग है उसको हमारे ब्रेन तक पहुंचाने का काम करते हैं। माइक्रो सर्कुलेटरी रेगुलेशन मार्क करेंगे। माइक्रो सर्कुलेटरी रेगुलेशन क्या होता है, जो कैपिलरीज होती हैं, ठीक है, अगर d pharma फर्स्ट जगह याद हो, ठीक है, जैसे मान लो ये अपने पास क्या है, आर्टरी, और यहाँ से फिर बहुत पतली पतली सी ये निकल जाती हैं बहुत सारी, है ना, इस टाइप से। फिर ये सब क्या है, कैपिलरी से, और फाइनली कैपिलरी जुड़ के क्या बन जाती है, ये वीन्स बन जाती है, याद आ रहा है। तो ये जो कैपिलरी सिस्टम होता है, एक कैपिलरी का गुच्छा टाइप का सिस्टम, आर्टरी से वीन्स में कन्वर्ट होते वक्त जो कैपिलरी का गुच्छा टाइप बनता है उसको माइक्रो सर्कुलेशन रेगुलेशन कहते हैं, मतलब माइक्रो सर्कुलेशन कहते हैं। इसको रेगुलेट करता है। रेगुलेट करने का मतलब क्या है, यहाँ पर इन कैपिलरीज को ये डायलेट कर सकता है, ठीक है, या कॉन्स्ट्रिक्ट कर सकते हैं। The regulation of tissue perfusion, tissue perfusion मतलब कौन कितनी चीजें इसके से अंदर बाहर करेंगी, ऑकर्स इन माइक्रो सर्कुलेशन, तो उसको रेगुलेट करता है ये, ठीक है ना। तो हमारी बॉडी में फिजियोलॉजिकल रोल क्या है, ये डिपेंड करेगा, कोई चीज कम ज्यादा हो रही है तो उसके हिसाब से ये उसको क्या करता है, कंट्रोल करता है। आगे आते हैं कंट्रोल स्लीप एंड अलर्टनेस। फिर हमारी बॉडी में क्या काम करता है ये, non mast cell histamine occur in brain. जो नॉन मास्ट सेल histamine होता है जो कि ब्रेन में पाया जाता है, specially hypothalamus and mid brain, it is involve in maintaining wakefulness. तो तीसरी कंडीशन क्या है हमारी बॉडी में और क्या काम कर रहे हैं ये, ठीक है। फिर बेटा बता रहा हूं मैं, फार्माकोलॉजिकल एक्शन इज डिफरेंट, जो फिजियोलॉजिकल रोल हो रहा है वो डिफरेंट हो रहा है, तो मिक्सअप मत करना। फिजियोलॉजिकल रोल पूछ रहा है हमारी बॉडी में क्या क्या काम कर रहे हैं ये। तो कंट्रोल स्लीप एंड अलर्टनेस, हम कितना सोना है, कितना अलर्ट रहना है। तो वेकफुलनेस हमारे ब्रेन में जो पाया जाता है नॉन मास्ट सेल histamine जो होते हैं, मतलब बिना मास्ट सेल वाले histamine, वो हमको जगाए रखने में, अलर्ट या सुलाए रखने में काम करेंगे, ठीक है ना। हमारी स्लीप को कंट्रोल करता है, हमारी अलर्टनेस को, तो यानी कह सकते हैं वेकफुलनेस, हमको अलर्ट रखते हैं ये। H one antihistaminic owe their sedative action to blockade of this function. अभी हम देखेंगे जो एंटी हिस्टामाइंस होते हैं वो इस क्या करते हैं, जो एच वन एंटी हिस्टामाइंस होते हैं वो ब्लॉक कर देते हैं इसको। जब ब्लॉक कर दिया तो हमको अलर्ट है ना, नींद आती है, एंटी histamine, ठीक है ना, सिट्राजिन वगैरह जब खाते हैं तो ये क्या करता है, इनको ब्लॉक करता है, और ब्लॉक करने की वजह से सेडेशन एक्शन आता है, क्योंकि ये हमको जगा के रखता है, और एंटी histamine खा लेंगे तो इनको वो ब्लॉक कर देता है, histamine बाहर निकलेगा नहीं, histamine जब बाहर नहीं निकलेगा तो हमें नींद जैसी आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। कोरिलेट विद फीटल डेवलपमेंट। अब फीटल डेवलपमेंट, ये हमारे फीटल के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। फीटस मतलब बच्चा जो ग्रो कर रहा है एम्ब्रियो के अंदर, तो देखो क्या रोल है इसका। Histamine has been assumed to contribute to embryo uterine interaction, ठीक है ना। एम्ब्रियो और यूट्रीन का जो इंटरेक्शन है, यानी कि अगर मैं थोड़ा सा तुमको लोगों को रिवाइज कराऊं, ठीक है, जो तुम लोगों ने रिप्रोडक्शन वाले पार्ट में पढ़ा होगा, यहाँ पे तीन लेयर्स होती हैं, याद आ रहा है, यूट्रस है ये, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है, ये बेबी, ठीक है ना, यहां पर क्या है, ये एम्ब्रियो है। ये जो यहां पर जो अटैचमेंट बनता है यूट्रिन और एम्ब्रियो का जो अटैचमेंट है, इनके बीच में कैपिलरीज, ब्लड कैपिलरीज जो बन रही हैं, वहां पर इसका बहुत बड़ा रोल रहता है histamine का, ठीक है। ड्यू टू इट्स वैसोएक्टिव, ये कैसे हैं, वैसोएक्टिव हैं। Differentiation and growth promoting properties, differentiate करता है और ग्रोथ को प्रमोट करने वाली प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं इसकी, ठीक है ना। तो वो फीटल डेवलपमेंट के लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। फिर आगे आए, the histamine degrading enzyme diamine oxidase, ध्यान रखना, histamine डिग्रेडिंग एंजाइम, histamine को जो तोड़ देता है एक एंजाइम है diamine oxidase, is produced in high amount by the placenta and has been supposed to act as metabolic barrier to prevent excessive entry of bioactive histamine from placenta into the maternal और फीटल सर्कुलेशन। अब जो डीअमीन ऑक्सीडेज होता है, जो बहुत ज्यादा histamine बनता है, उसको क्या करता है, ये तोड़ देता है, जिससे कि ये बच्चे के अंदर ना जाए, ठीक है। क्यों होता क्या है समझो। Low activities of histamine degrading enzyme, अगर डिग्रेडिंग एंजाइम की एक्टिविटी लो हो जाएगी, जो histamine को तोड़ रहा है, अगर वो नहीं तोड़ेगा, might indicate high risk of pregnancy, ठीक है, प्रेगनेंसी के लिए जो रिस्क है बहुत ज्यादा हाई हो जाएगी। Histamine level can also rise once histamine degrading enzymes drop in miscarriage और प्री एक्लेम्पसिया। जो मिसकैरेज वाले केसेस होते हैं वहां पे क्या देखा गया है कि जो histamine होता है वो तादाद से ज्यादा बढ़ जाते हैं। ये दो पॉइंट कहीं ना कहीं कॉन्ट्रो उल्टा उल्टा लग रहे हैं, बट वो एक अलग रोल है और ये एक अलग रोल है, ठीक है ना। वो दोनों को उल्ट मिक्सअप मत कर देना, ठीक है। तो ये एम्ब्रियो और यूट्रीन का जो इंटरेक्शन है, ठीक है ना, और फाइनली यहां पर क्या हो रहा है, जो आ, क्या कर रहे हैं, कर क्या रहा है, अगर इसकी एक्टिविटी मतलब ये histamine बढ़ जाएगा तो अल्टीमेटली क्या है, मिसकैरेज या प्री एक्लेम्पसिया वाली कंडीशन है, वहां पे क्या देख पाया गया है, histamine की मात्रा ज्यादा पाई गई है। फिर आते हैं वाउंड हीलिंग, यानी कि जख्म वगैरह हो जाते हैं। Because growing and regenerating tissue contain high concentration of histamine, जितना भी जो ग्रोइंग टिश्यू है, जो रीजनरेटिंग टिश्यू है, चोट वगैरह लग गया, उसके अंदर histamine बहुत ज्यादा मात्रा में पाया गया है। It has been suggested to play essential role in process of growth and repair. तो ये माना जाता है कि ये ग्रोथ एंड रिपेयर के लिए इसका बहुत बड़ा रोल रहता है। फिर कह रहा हूं बेटा, हेडिंग्स तो पक्का याद कर लोगे, उसके अंदर लिखना एक बात की बात है। Has a role in thermal and body weight regulation, ये हमारे बॉडी वेट रेगुलेशन और थर्मल, हमारी बॉडी के टेम्परेचर को भी रेगुलेट करता है। कैसे? It also act as transmitter regulating body temperature, cardiovascular function, thirst and other functions mainly through the H two and H three receptors. जो एच टू और एच थ्री रिसेप्टर्स हैं उनकी हेल्प से ये हमारे बॉडी का टेम्परेचर और बॉडी वेट को भी रेगुलेट करता है, यानी कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर कम नहीं होने देगा, ज्यादा नहीं होने देगा। गैस्ट्रिक एसिड सिक्रेशन, जो हमारे पेट में गैस्ट्रिक एसिड निकलता है उसको भी क्या कर रहा है, ये मेंटेन कर रहा है। Histamine has dominant physiological role in mediating secretion of HCl in stomach, है ना।
तो जो <clears throat> पेट के अंदर एचसीएल सिक्रीट हो रहा है उसको भी मीडिएट करता है, मीडिएट मतलब एक तरह से कंट्रोल कर रहा है। Non mast cell histamine occur in gastric mucosa. Gastric mucosa, mucosa में कौन पाए जा रहे हैं? जो नॉन मास्ट सेल पाए जाते हैं, ठीक है, इज कॉल्ड हिस्टामिनोसाइट्स। क्या कहते हैं उसको हम लोग? हिस्टामिनोसाइट्स कहते हैं उन सेल्स को। Situated close to the parietal cells. Parietal cell याद है, एचसीएल सिक्रेशन वाले कॉन्सेप्ट में पढ़ा था, पैराइटल सेल्स उसके जस्ट बगल में ही होते हैं ये। It is released locally under the influence of all stimuli that evoke gastric secretion, ठीक है ना। इट इज रिलीज होता क्या है, जो, आ, histamine होता है ये रिलीज हो जाता है, निकलता है। क्यों निकलता है? Under the influence of all stimuli. वो सारे स्टिमुलाई जिनकी वजह से एसिड सिक्रीट होना चाहिए, जैसे कि हम खाना खा रहे हैं या वैगल स्टिमुलेशन है या कोलिनर्जिक ड्रग एंड गैस्ट्रिन, इन सब की वजह से क्या होता है, एचसीएल सिक्रीट करता है। तो इन सब की वजह से क्या होता है, ये, अ, histamine रिलीज होगा and activate the proton pump, और प्रोटॉन पंप को एक्टिवेट कर देगा थ्रू एच टू रिसेप्टर्स, ठीक है। और किसके थ्रू एक्टिवेट कर देगा? एच टू रिसेप्टर्स की हेल्प से। तो इस तरीके से क्या कर रहा है ये, जो एसिड सिक्रीशन है उसको अगर ये निकलेगा तो ज्यादा हो जाएगा, नहीं बनेगा histamine तो कम हो जाएगा, ठीक है। अब in the brain H one agonism suppresses appetite. जो एच वन एगोनिज्म है, एच वन को जो सपोर्ट करते हैं वो हमारी भूख को सप्रेस कर देता है। This may explain the appetite promoting action of certain H one antagonist. ये कैसे हम जान पाए? जो एच वन एंटागोनिस्ट हैं, एच वन रिसेप्टर को जो ब्लॉक करते हैं, जब वो हम लेते हैं तो हमारी भूख क्या होती है, कम हो जाती है। इन्फ्लेमेशन या डब्ल्यूबीसी कीमोटैक्सिस। कीमोटैक्सिस होता है केमिकल्स जहां पे होते हैं उसकी तरफ मूव करना, कीमोटैक्सिस। तो क्या है इन्फ्लेमेशन? इन्फ्लेमेशन का मतलब पता ही है, प्रोस्टाग्लैंडिन वगैरह हम बहुत डिटेल में पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहां पर क्या है, it promotes adhesion of leukocytes to vascular endothelium. जब चोट लग जाती है, ठीक है, कोई चोट वगैरह लग गई है, तो ये क्या प्रमोट कर रहा है, एडहेशन ऑफ ल्यूकोसाइट्स, जो डब्ल्यू, डब्ल्यूबीसी वगैरह है उनको जाकर के चिपकाता है वस्कुलर एंडोथेलियम, जो अंदर हमारा ब्लड वेसल्स है, ठीक है, उसके सबसे अंदर जाकर के यहाँ पर इसको चिपकाने में हेल्प कर रहा है कि भाई जाओ चोट वोट लगी है, कोई दिक्कत है, जाओ चिपको जाकर के। And sequestrating leukocytes at the inflammatory sites, और जहां पर चोट वगैरह लग गई है उस जगह पर फाइनली होता क्या है, ये डब्ल्यूबीसी निकल करके ऐसे बाहर आ जाएंगे यहाँ पर, ठीक है ना। यानी कि पहले इसको चिपकाया इसने एंडोथेलियम से और फिर बाहर निकालने में हेल्प की, तो जहां चोट वगैरह लगी है वहां डब्ल्यूबीसी आके इकट्ठे हो जाते हैं, जिससे कि कोई इन्फेक्शन वगैरह ना हो, ठीक है ना, डब्ल्यूबीसी कीमोटैक्सिस, ठीक है, ओके। आगे आते हैं, हम्म, ठीक है, तो ये आठ से नौ पॉइंट थे हमारे पास। ये याद कर लोगे कि हिस्टामीन्स का हमारी बॉडी पर क्या-क्या फिजियोलॉजिकल रोल है, हमारी बॉडी में क्या-क्या ये काम करते हैं।
तो नेक्स्ट है हमारे पास point B, 5 hydroxytryptamine, 5-HT, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सीरोटोनिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सीरोटोनिन। तो क्या है serotonin? Serotonin was name given to the vasoconstrictor. Vasoconstrictor मतलब जो ब्लड वेसल को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा। Vasoconstrictor substance which appeared in the serum, जो कि सीरम में पाया जाता है व्हेन ब्लड क्लॉटेड, जब ब्लड क्लॉट हो जाता है ना, जम जाता है तो सीरम बचा रह जाता है, उसके अंदर हमको देखने को मिलता है ये। And the smooth muscle contracting substance present in enterochromaffin cell of gut mucosa, ठीक है। और साथ साथ में क्या है, स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्टिंग सब्सटेंस है जो कि पाया जाता है enterochromaffin cells of gut mucosa. Gut का जो म्यूकोसा है, ठीक है, वहां पे जो सेल्स पाए जाते हैं वहां पर ये पाया जाता है। तो सीरोटोनिन है क्या, जस्ट एक सिंपल डेफिनेशन देने की कोशिश की हम लोगों ने, समझने की कोशिश की कि यह एक क्या है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर सब्सटेंस है, कहां कहां पाया जाता है, ठीक है। तो सीरम में पाया जाता है और एंटेरोक्रोमाफिन सेल्स में पाया जाता है। क्लियर होगी बात। Now it is also found in wasp and scorpion sting, जो मधुमक्खी होती है ना पीली वाली, जिसे हम ततैया भी बोल देते हैं, और स्कॉर्पियन बिच्छू, बिच्छू का जो स्टिंग डंक होता है उसमें भी ये पाया जाता है। And is widely distributed in invertebrates and plants, ठीक है। तो ये लाइन चाहो तो छोड़ सकते हो, मतलब बता दिया कहाँ कहाँ पाया जाता है। अब बात करें अगर, आ, गड्डुम एंड पिकारेली, ठीक है, नाम थोड़ा सा पढ़ने में वो है, ठीक है। गड्डम एंड या गड्डुम and Picarelli classified 5-HT receptor into musculotropic, ठीक है, musculotropic D type and neurotropic M type on the basis of their blockade by, ठीक है। तो जो ये सीरोटोनिन रिसेप्टर्स थे या 5-HT receptors थे, उनको दो चीजों ने ब्लॉक किया था। एक था डाइबेंजाइलिन, जिसके हिसाब से डी टाइप पड़ गए, ठीक है, जिसको हम लोग फिनॉक्सी बेंजामाइन कहते हैं, एंड मॉर्फिन के द्वारा ब्लॉक किए गए तो उसे एम टाइप कहा गया, मॉर्फिन तो उसे एम टाइप कहा गया, जिसको हम न्यूरोट्रॉपिक भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो जब 5-HT receptor block हुए किसके द्वारा, डाइबेंजालिन के द्वारा, तो उसको हम डी टाइप कहा या मस्कुलोट्रॉपिक कहा। जब वो मॉर्फिन के द्वारा ब्लॉक किए गए तो उसे हमने एम टाइप या न्यूरोट्रॉपिक रिसेप्टर नाम दे दिया। क्लियर है? तो 5-HT के रिसेप्टर वहां पे एच वन एच टू थे, तो यहां पे रिसेप्टर्स कौन कौन से हैं, डी टाइप और एम टाइप। फिजियोलॉजिकल रोल की बात करें तो काफी सारे रोल हैं इसके। तो अगेन ये भी एक न्यूरोट्रांसमीटर की तरह हेल्प करता है। 5-HT is an established neurotransmitter in the brain, brain के अंदर एक अच्छा खासा एस्टैब्लिश वेल मेंटेन, मतलब एक जाना पहचाना न्यूरोट्रांसमीटर है। 5-HT appear to be involve in sleep, ये हमारे सोने में, टेम्परेचर रेगुलेशन में, थॉट प्रोसेस में, कॉग्निटिव फंक्शन में, सोचने में, किसी को सोच समझ के पहेली वगैरह सॉल्व करते हैं उसमें, बिहेवियर एंड मूड, एपेटाइट, भूख, वॉमिटिंग एंड पेन परसेप्शन, दर्द वगैरह, हर जगह ये कहीं ना कहीं काम कर रहा है। प्रिकर्सर ऑफ मेलाटोनिन, 5-HT is the precursor of melatonin in pineal gland. जो हमारी पीनियल ग्लैंड होती है उसमें क्या है, ये मेलाटोनिन बनाने में हेल्प करता है, प्रिकर्सर है, इसी से बनता है। It is believed to regulate the biological clock and maintain circadian rhythm, है ना। तो ये हमारी जो बायोलॉजिकल क्लॉक डिस्कस कर चुके हैं हम लोग, क्या होता है बायोलॉजिकल क्लॉक, सर्केडियन रिदम। तो बेटा पहले बोल चुका हूं मैं, जो वर्ड्स पुराने हैं वो आने चाहिए बार बार, जैसे कि उनको वो टर्म रिपीट होते हैं, ठीक है। तो बायोलॉजिकल क्लॉक सिंपल क्या होता है, हमारी बॉडी में हम लोग जैसे एक बंद कमरे में तो ऑटोमेटिक एक टाइम के बाद हमारी आंख खुल जाती है, एक टाइम के बाद ऑटोमेटिक हमको भूख लग जाती है, एक टाइम के बाद ऑटोमेटिक हमको प्रेशर बन जाता है। तो ये सब क्या है, बायोलॉजिकल क्लॉक या सर्केडियन रिदम जो है हमारा, ठीक है, उसको मेंटेन रखने में हेल्प करता है कौन, मेलाटोनिन, ठीक है ना। और उसको बनाने के लिए 5-HT की जरूरत पड़ती है। Neuro endocrine function, the hypothalamic neurons, जो हाइपोथैलेमस, अगर तुमको ब्रेन का पार्ट याद हो, जो हाइपोथैलेमस होता है, that control the release of anterior pituitary hormones are probably regulated by serotonergic mechanism, यानी कि सीरोटोनिन के द्वारा रेगुलेट किए जा रहे हैं, मेंटेन किए जा रहे हैं। यानी कि हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स जो कंट्रोल करते हैं release of anterior pituitary hormones, ठीक है ना। तो ये जो हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स हैं ये रेगुलेट किए जाते हैं किसके द्वारा, सीरोटोजेनेरिक मैकेनिज्म, यानी कि एक तरह से समझ लो कि सीरोटोनिन या 5-HT के द्वारा रेगुलेट किए जा रहे हैं। नॉइज एंड वॉमिटिंग, ठीक है, specially that evoked by cytotoxic drug, जो साइटोटॉक्सिक ड्रग हम खाते हैं उसकी वजह से जो हमको नॉइज या वॉमिटिंग होती है, जैसे कि कैंसर, क्या कैंसर जब होती है, कीमोथेरेपी वगैरह चलती है या रेडियोथेरेपी हो रही है, उसकी वजह से जो हमको नॉइज वॉमिटिंग हो रही है, नॉर्मल हो रही है तो भी काम करती है। Mediated by release of 5-HT and its action on 5-HT3 receptor in the gut, ठीक है ना, ओके। हम्म, तो नॉइज वॉमिटिंग में आ गया migraine. 5-HT is said to initiate the vasoconstrictor phase of migraine and to participate in neurogenic inflammation of the affected blood vessel, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये माइग्रेन में भी हमारा क्या कर रहा है, रोल प्ले कर रहा है। तो किस तरह से रोल प्ले कर रहा है, तो 5-HT is said to be initiate, शुरुआत कर देता है वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर फेज। अब माइग्रेन के भी कई सारे फेज होते हैं, तो सिंपल से ध्यान रखेंगे इसका रोल जो होता है हमारे माइग्रेन में भी होता है, नॉइज या वॉमिटिंग में भी होता है। हेमोस्टेसिस, ठीक है, प्लेटलेट रिलीज 5-HT, haemostasis क्या होता है याद है, d pharm फर्स्ट ईयर में पढ़ा था, जो ब्लड क्लॉट होकर के ब्लॉक करता है ना, ब्लड क्लॉटिंग एक तरह से फंक्शन हम कह सकते हैं। तो क्या कह रहा है, प्लेटलेट्स रिलीज 5-HT, जो प्लेटलेट्स होती हैं वो 5-HT को रिलीज करवाती हैं during aggregation at the site of injury, ठीक है, जहां पे चोट लगती है वहां पर जो 5-HT है वो रिलीज हो रहा है और जो प्लेटलेट्स हैं वो कैसी हो रही है, इकट्ठी हो रही है, एग्रीगेट हो रही है, ठीक है। This 5-HT accelerate platelet aggregation, बदले में ये और तेज कर देता है प्लेटलेट, प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन को इकट्ठा करने में, यानी कि जो प्लेटलेट्स है उनको इकट्ठा करने में और ज्यादा हेल्प करता है कौन, 5-HT। And clot formation and its contractile action appear to promote retraction of the injured vessels. और साथ साथ में जो 5-HT का कॉन्ट्रैक्टाइल एक्शन है, कॉन्ट्रैक्टाइल मतलब जो ब्लड वेसल को सिकोड़ने वाला एक्शन है, वो प्रमोट करता है retraction of the injured vessel. जो वेसल इंजर्ड हो गई उनको वापस से रिट्रैक्ट करने में, सिकोड़ने में, जिससे कि ब्लड लॉस ना हो। तो हिमोस्टेसिस में हेल्प कर रहा है, माइग्रेन में, नोजिया में हो गया। Raynaud's phenomenon, release of 5-HT from platelets, platelets के द्वारा 5-HT release हो रहा है, may trigger acute vasospastic episodes. Vasospastic जो वेसल्स होते हैं उनका स्पास्म है ना, जो एक तरह से कह सकते हैं स्पास्म देखा था ना, जो वेसल्स होती हैं इस तरह से बीच में ऐसे चिपक जाती हैं, ठीक है। Vasospastic episodes of larger arteries involve in Raynaud's phenomena, है ना, जो ब्लड वेसल्स है वो ऐसे बीच में ऐसे चिपक सी जाएंगी एकदम से, तो वैसोस्पास्टिक होती हैं, तो इसको हम रेनॉड्स फिनोमेना कहते हैं। यहाँ पे अपना रोल प्ले करती हैं। वेरिएंट एंजाइना में अपना रोल प्ले कर रही हैं अलॉन्ग विद, ये तो शायद याद होगा हम लोगों ने उसमें पढ़ा था वेरिएंट एंजाइना का जो कॉन्सेप्ट था फार्माकोथेराप्यूटिक्स में, ठीक है ना। Variant angina along with thromboxane A two five H T, ठीक है, थ्रोम्बोक्सेन ए टू के साथ फाइव एच टी क्या कर रहा है, release from platelet has been implicated in causing coronary spasm. यहाँ पे भी क्या हो रहा है, स्पास्म हो रहा है, तो ब्लड वेसल पिचक जाती है, खून की सप्लाई हो नहीं पाती है, तो पेन स्टार्ट होता है एंड वेरिएंट एंजाइना को कॉज करता है ये। हाइपरटेंशन, बेटा फिर कह रहा हूं मैं, अगर पूरी पूरी लाइनें याद नहीं हो पा रही तो मेन मेन हेडिंग देनी है, और अगर उसको समझ लिया है तो अपनी लाइन में लिख सकते हो। हाइपरटेंशन, ठीक है, increase responsiveness to five H T as well as its reduced uptake and clearance by platelets. कह रहा है increased responsiveness to five H T as well as its reduced uptake, वापस से ले नहीं पाया, मतलब जो प्लेटलेट्स थी जो फाइव एच टी उसने रिलीज की उसको वापस से एब्जॉर्ब नहीं कर पाया वो, ठीक है, और क्लियर नहीं कर पाया। Has been demonstrated in hypertension patient, hypertensive patient. ये कहां पाया जाता है? ये पाया जाता है हाइपरटेंसिव पेशेंट्स के अंदर, ठीक है ना। Intestinal motility, enterochromaffin cell and 5-HT containing neurons may regulate peristalsis and local reflexes in the gut. जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट होते हैं रिफ्लेक्स वाले या लोकल रिफ्लेक्सेस होते हैं हमारे पेट के अंदर, पेरिस्टालसिस याद है ना, हम लोगों ने पढ़ा था कहां पर, एचएपी में, ठीक है। जो पेरिस्टालसिस मोशंस होते हैं या लोकल रिफ्लेक्सेस होते हैं गट के अंदर जो खाने को आगे ढकेलते हैं, उनको भी क्या करते हैं ये रेगुलेट करते हैं तो इंटेस्टाइनल मोटिलिटी। तो मेन मेन हेडिंग तो याद रखनी है कि हमारी बॉडी में इनका क्या क्या फिजियोलॉजिकल रोल है, हम रोज किस तरीके से हमारी बॉडी में क्या क्या रोल प्ले कर रहे हैं और कहां कहां पर काम आते हैं। Now the third one is prostaglandin, जिसको कि हम लोग एक और नाम से जानते हैं इकोसानॉइड। ठीक है, तो prostaglandins क्या है? prostaglandins और इसी के अंदर एक और आते हैं ल्यूकोट्राइन्स, जो अपने कोर्स में नहीं है। ठीक है, तो हम केवल प्रोस्टाग्लैंडिन की बात करेंगे। और biologically active derivatives of 20 carbon atom, 20 carbon atom का बना हुआ होता है। Poly unsaturated essential fatty acids होते हैं that are released from cell membrane. कौन रिलीज, कहां से रिलीज होते हैं ये, कौन सिक्रीट करता है प्रोस्टाग्लैंडिन को? सेल मेम्ब्रेन के द्वारा सिक्रीट होते हैं। सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी हुई है? फॉस्फोलिपिड की बनी हुई है। वन मार्क्स क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। ठीक है, they are the major lipid derivative autocoids. ये भी वन मार्क्स क्वेश्चन है, ये लिपिड डेरिवेटिव होते हैं। Since virtually all cells and tissues are capable of forming one or more prostaglandin, virtually देखा जाए मतलब ऑलमोस्ट सारे ही सेल्स एक किसी ना किसी प्रकार का prostaglandin, capable of forming one or more prostaglandin कई सारे प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो कुछ ना कुछ टाइप का प्रोस्टाग्लैंडिन सिक्रीट करते हैं। These autocoids have been implicated as mediator और modulator of a number of physiological process and pathological states. ये कई सारी फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल स्टेट्स को क्या करते हैं, ये कंट्रोल करते हैं। तो आओ देखते हैं बारी बारी से हम लोग। तो फिजियोलॉजिकल रोल की बात करें, ओके, प्रोस्टाग्लैंडिन में mediate vasodilation and exudation at the site of inflammation. पहला पॉइंट क्या आ गया? डायलेट करती हैं और एक्सुडेशन, एक्सुडेशन मतलब ब्लड वेसल से कोई चीज बाहर निकलना, जैसे अपना डब्ल्यूबीसी बाहर निकल आया था या ब्लड वेसल से कोई चीज बाहर निकलती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Exudation at the site of inflammation. जहां पे इन्फ्लेमेशन होता है, ये चोट लगती है, वहां पर ये डायलेट करती है और एक्सुडेशन करती है, यानी कहीं ना कहीं उस क्या कर रही है, रिपेयर करने में हेल्प कर रही है। PGI2 prostaglandin की ही वैरायटी है, जनरेटेड बाय वास्कुलर एंडोथेलिन। कौन जनरेट करता है उसका नाम दे दिया है। Is a potent inhibitor of platelet aggregation. अब ध्यान देना, जो PGI2 है ये प्लेटलेट को जुड़ने नहीं देगा। अगर प्लेटलेट जुड़ेंगे नहीं तो ब्लड क्लॉट नहीं होगा। तो कब इसकी जरूरत है? जब हमारी बॉडी में नॉर्मल ब्लड फ्लो कर रहा है। तो समझो बात को, preventing aggregation of platelet while in circulation. जब हमारा ब्लड नॉर्मली बॉडी में सर्कुलेट कर रहा है तो ये PGI2 इनको आपस में चिपकने नहीं देगा, चिपक जाएंगे तो क्लॉट बन जाएगा, तो अटैक वगैरह पड़ सकता है। ठीक है, prostaglandin mediate initiation and progression of labour. अच्छा, ये पॉइंट यहाँ पे जुड़ गया है, यहां से काटेंगे, ये वाला पॉइंट आगे आ जाएगा, नोट्स में सही कर दूंगा मैं। Prostaglandin mediate initiation and progression of labour, जो लेबर होता है, ठीक है, लेबर पेन वगैरह, ठीक है, उसको क्या कर रहा है, ये इनिशिएट करता है और प्रोग्रेस, प्रोग्रेस करता है, यानी कि उसमें भी क्या कर रहा है, ये हेल्प कर रहा है। डिस्मेनोरिया पढ़ चुके हैं इसे अच्छे से। In many womens is associated with increase PG synthesis.
डिस्मेनोरिया किसकी वजह से हो रहा है? पीजी सिंथेसिस की वजह से हो रहा है, prostaglandin. By the endometrium, endometrium पता है ना, यूट्रस के सबसे अंदर की लेयर, उसके द्वारा कौन क्या सिक्रेट किया जा रहा है? प्रोस्टाग्लैंडिन सिक्रेट किया जा रहा है, जिसकी वजह से डिस्मेनोरिया हो रहा है। This apparently induces uncoordinated uterine contraction which compresses blood vessel causing uterine ischemia and pain. ठीक है, कारण दे दिया यहाँ पर, थेरेपेटिक्स में हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो डिस्मेनोरिया के वजह कौन है? प्रोस्टाग्लैंडिन है। The longitudinal muscle of gut, अगर याद होगा एचएपी का जो गट हम काटते हैं उसका दो टाइप की मसल्स पाई जाती हैं, तो कह रहे हैं longitudinal muscle of gut is contracted by PGE2, variety है प्रोस्टाग्लैंडिन की, and PGF2 alpha while the circular muscles is either contracted और रिलैक्स्ड। ठीक है ना, तो मसल्स जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट की जा रही हैं और रिलैक्स की जा रही हैं, जिसकी वजह से क्या आ रहा है, propulsive activity enhance specially by PGE2। यानी कि सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या है, प्रोपल्सिव एक्टिविटी, खाने को जो आगे धक्का देने की एक्टिविटी है, प्रोपल्सिव या पेरिस्टालसिस वाला मूवमेंट है, वो किसके द्वारा हो रहा है, इसके द्वारा हो रहा है। ठीक है, पीजी में भी involve in mediating toxin induced increased fluid movement in secretory diarrhoeas, यानी कि अगर कोई टॉक्सिन वगैरह हमने खा लिया है तो प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करता है, हमको डायरिया करवा देगा, बहुत ज़्यादा है ना, स्टूल्स वगैरह मतलब पॉटी होगी तो उससे क्या होगा, टॉक्सिन का बॉडी से बाहर निकलेगा। ठीक है, PGE2 markedly reduce acid secretion in the stomach, ये क्या करता है, एसिड सिक्रीशन को कम कर देता है हमारे स्टमक में। Volume of juice and pepsin contents are also decrease, हमारे पेट में जो जूस यानी कि डाइजेस्टिव जूस होता है वो भी डिक्रीज कर जाता है, पेप्सिन भी डिक्रीज कर जाता है। The gastric pH में राइज अप टू 7, जहां पेट का पीएच 1.8 होता है तो ये पीएच के पीएच को 7 तक पहुंचा देता है। अब तुम बोलोगे सर इसका क्या काम, देखो जरा। Secretion of mucus and bicarbonates, bicarbonate और म्यूकस को भी सिक्रेट करा रहा है by gastric mucosal epithelial cell is increase, ये भी इंक्रीज कर देता है। दस prostaglandins आर एंटी, ये लिख देंगे एंटी अल्सरोजेनिक, यानी कि हमारे को बॉडी में अल्सर्स क्यों नहीं होते, अगर पेट में एसिड बढ़ता है तो ये काम करना शुरू कर देते हैं, पीएच बढ़ा देंगे, कार्बोनेट्स को बाइकार्बोनेट्स को इंक्रीज करवा देंगे, म्यूकोसा इंक्रीज करवाएंगे, जिससे क्या है एसिड हमारे पेट को नुकसान नहीं पहुंचाता। Normal day to day life में चलता है ये, हमारे पेट के अंदर चल रहा है। They may be functioning as natural ulcer protective, तो ये इनके फिजियोलॉजिकल रोल है, ठीक है ना। फार्माकोलॉजिकल एक्शन में काउंट मत कर लेना इनको। फार्माकोलॉजिकल जनरली मतलब होता है कि अगर हम इसको बॉडी में डालें तो हमारी बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट दिखाएंगे ये। Okay, PGE2 and PGI2 increases water, sodium, potassium excretion and have a diuretic effect, ठीक है ना।
तो कहीं ना कहीं ये क्या दिखाते हैं, डायूरेटिक इफेक्ट दिखाते हैं हमारी बॉडी में जरूरत पड़ने पर। They cause renal vasodilation and inhibit tubular reabsorption. ये ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन को क्या करते हैं, इनहिबिट कर देंगे, जिससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा यूरिन पास होती है। PGE2 attenuate ADH action, ये जो एंटी डायूरेटिक हार्मोन है ना उसके एक्शन को भी रोक देता है। And this adds to the diuretic effect. और ये इसी के रिस्पॉन्स में क्या होता है, जब एंटी डायूरेटिक भी काम नहीं कर रहा हार्मोन तो डायूरेसिस और ज्यादा बढ़ जाती है। ये ऑटोमेटिक, मैंने कहा ना ये क्या है, autocoids हैं। डायूरेटिक जब हमको कई बार, कई बार तुमने देखा होगा अचानक से यूरिन बहुत ज्यादा लगी आज, तो हमारी बॉडी में कुछ ऐसी एक्टिविटीज हो जाती हैं कि हमारी बॉडी को लगता है कि यूरिन ज्यादा निकालना है, कुछ टॉक्सिन आ गया बॉडी के अंदर, जल्दी जल्दी यूरिन निकलेगी तो टॉक्सिन बाहर आ जाएगा। तो ये ऑटोमेटिक काम होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। पायरोजेंस, पायरोजेंस है ना, fever causing, including cytokines release during bacterial infection trigger synthesis of PGE2। जो पायरोजेंस होते हैं है ना, बैक्टीरिया वगैरह टॉक्सिन जो सिक्रीट हो जाता है तो वो क्या कहते हैं, पायरोजेंस, पायरो, हमें फीवर आता है उसकी वजह से। उसके लिए कारण कौन है, क्या ट्रिगर हो गया हमारी बॉडी में, PGE2 in the hypothalamus which reset the thermostat to cause fever. अब PGE2 जो निकल आया है उसने, अच्छा बैक्टीरिया आ गया, उसने कहा ले भैया बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाओ, बैक्टीरिया को खत्म करना है। PGE2 निकला, उसने कहा ले मैं सेट कर देता हूँ 37, ले 40, 40 ज़्यादा हो गया 37, ठीक है, थोड़ा सा टेम्परेचर दिमाग में सेट कर दिया, ले थोड़ा सा बढ़ा दिया, बॉडी हीट करना शुरू हुई, हमको दिक्कत होती है नो डाउट, लेकिन बैक्टीरिया भी किल होना स्टार्ट हो जाता है। ऑटोमेटिक है ना, फिजियोलॉजिकल रोल है इसके ये। Prostaglandins may be functioning as neuromodulator in the brain by regulating neuronal excitability. जो हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स जो एक्साइट होते हैं, यानी कि जो सिग्नल मैसेज वगैरह जो आगे बढ़ते घट आगे बढ़ते हैं उनको कंट्रोल कर सकता है। And play a role in pain perception, यानी कि दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है तो ये क्या करेगा, जो सिग्नल भेजे जा रहे हैं उनको थोड़ा सा दबाने की कोशिश करेगा, जिससे कि दर्द या तो बढ़ेगा बहुत ज़्यादा, ठीक है, pain perception, sleep and some other functions. तो पेन परसेप्शन की बात करें, यानी कि एक तरह से जो हमारे ब्रेन में क्या कर रहा है, ये सिग्नल्स को क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, मॉडुलेट कर रहा है, ठीक है। मॉडुलेट करने से क्या होगा, पेन जैसे मान लो हमने गर्म चीज़ को छुई, अगर मॉडुलेट कर दिया उसने उसको धीमा कर दिया तो वो जल्दी से असर नहीं करेगा। तो मॉडुलेटिंग का मतलब क्या है, जब उसे मॉडुलेट करता है तो हमको पेन, स्लीप और कुछ और फंक्शंस हैं जो हमारे क्या होते हैं, अफेक्ट हो जाते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिन सर्व एज अल्जेसिक, एक होता है ना अनाल, अना, आ, क्या होते हैं, अरे कहाँ चला गया, पी सर्व एज अल्जेसिक एजेंट, ठीक है ना, ओके। आ, एक होता है एनाल्जेसिक, यानी कि जो पेन किलर होते हैं, तो ये अल्जेसिक, ये पेन देते हैं। PG serve as analgesic agent during inflammation, इन्फ्लेमेशन के समय ये अल्जेसिक का काम करते हैं, पेन को क्रिएट करते हैं। इसीलिए जब हम लोग पेन किलर खाते हैं तो ये इस प्रोस्टाग्लैंडिन को हटा देते हैं, जिसकी वजह से हमें पेन होना बंद हो जाता है। They cause tenderness and amplify the action of other analgesic. Tenderness एक तरह से कह सकते हैं हम लोग कि जो टिश्यूज वगैरह होते हैं उनको थोड़ा सॉफ्ट कर देता है, और साथ साथ में जो दूसरे एक्शंस होते हैं जो दर्द को बढ़ाते हैं उनको क्या करता है, एम्पलीफाई कर देता है और बढ़ावा देता है। Inhibition of prostaglandin synthesis is a major anti inflammatory mechanism, ध्यान रखना, one marks question. Major anti inflammatory action, अगर बॉडी में इन्फ्लेमेशन को कम करना है तो प्रोस्टाग्लैंडिन को कम करना पड़ेगा। Locally produced prostaglandins appears to facilitate aqueous humour drainage, ठीक है ना, जो लोकली प्रोड्यूस्ड prostaglandins होते हैं ये एक्वस ह्यूमर ड्रेनेज, जो हमारी आंख से जो एक्वस ह्यूमर होता है उसको ड्रेन करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो ये इस तरीके से कई सारे फिजियोलॉजिकल रोल है हमारी बॉडी के अंदर इसके, ठीक है, जो याद हो जाए इजीली वो याद करोगे। और इस तरीके से ये पहला जो लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है, इसका एक लेक्चर और बनेगा, उसका बाद चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। तो करना क्या है तुमको, पढ़ना है, रिवाइज करना है, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल कर लेना है। ये अपना ऐप है, और सबसे जरूरी चीज रिवीजन करते रहो, पढ़ते रहो। All the best.